आखिरकार जो जबरदस्ती डॉनिशन की मांग से परेशान इस्ट्रूएंट्स थे उन सभी की दुआओं का यहां पर असर हुआ है और अब देखिए बी एड को लेजों में नहीं चलेगा हाजरी का खेल 30 दिन में बायोमेट्रिक लगाने के फरमान जारी हो चुके हैं और अ आप जब किसी भी कोलेज में आप देखेंगे तो मिनिममम गाइस 25-30,000 वह मांग करते हैं तो उसमें सिव आपको पता है कि एक रुपया भी कम नहीं करते हैं कि इतने देने पढ़ेंगे नहीं तो इंटेंसिप नहीं करवाएंगे या फिर एक्जाम में फेल कर देंगे रि चांसेज यही है गाईस की जो डी एलेड यह बाकी सभी टीचिंग कोर्सेज हैं उन सभी में भी बायमेट्रिक लगने के पूरे पूरे चांसेज हैं क्योंकि सभी में यहां पर काफी ज्यादा फरजी वाड़ा देखने को मिलता है और देखिए थोड़ा बहुत फरजी वा तो अपडेट देखे यहां पर की प्रदेश बीएड कोलेजों में उपस्तिती के नाम पर वसूली के खेल को देखते हुए अब उच्छ शिक्षा विभाग ने सकती दिखाई है विभाग ने सभी कोलेजों में 30 दिन में बायमेट्रिक उपस्तिती की व्याख्या कराने के निर्देश दिये हैं नियमों की पालना नहीं करने वालों के खिलाफ विभाग की और से कारेवाई की जाएगी गोईतलब है कि रजस्तान पत्रिका ने बुद्वार के अंक में इस मुद्धे को प्रमुक्ता से उठाया था अब उच्छ शिक्षा विभाग के सासन सचीव भवानी सिंग देशा ने आदेश जारी किये हैं प्रदेश के एकजार पैतीस में से ज्यादतर बेड कोलेजों में यह व्यवस्ता लागू नहीं हैं और साथ ही यहां पर देखिए इस सिक्षकों की तरह रोजना अपडेट होगी हाजरी यानि की डेली हाजरी जो है अपडेट की जाएगी सिक्षकों के ओनलाइन उपस्तिति के फोर्मूले के आधार पर उच्छ शिक्षय विभाग की और से अभ्यरतियों की हाजरी के डेटा को ओनलाइन करने की तयारी की जा रही है इसके तहत विद्यारती संस्ता परधान अभीभावक वे विभाग के अधिकारी भी एक क्लिक पर हाजरी देख सकेंगे तो यह बहुत ही बढ़ी है यहां पर अपडेट उन के लिए जो आजपास वाले स्टुएंट्स है उनको जबरदस्ति डोनेशन की मार यहां पर सहनी पड़ती है और अब जो देखी यहां पर यह अपडेट तो ठीक है गाइस की रेगुलेटी यहां पर रहेगी और बच्चे जब डेली कोलेज जाएंगे तो उनको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा बट कही ना कहीं यह अधर स्टेट वाले स्टुएंट्स के साथ नाइसापी है क्योंकि उनको जबरदस्ति पहले ही अगर उनको खुद के जिले में आपर कोलेज मिली होती तो वो डोनेशन देते ही नहीं और रेगुलर कोलेज यहां पर करते बट गाइस सिस्टम ही कुछ ऐसा हो चुका है कि यहां चाहिए देख लो दोनों में क्या होता है कि जातर जो स्टुएंट्स हैं उनको अधर स्टेट में कोलेज मिलती है तो उस वज़े से उनको आने जाने में काफी दिक्कतों का सामना होता है और जब वहां पर रूम लेकर कर रहते है तो उनसे भी काफी सारा खर्चा वहां पर हो जाता है तो उसको देखते हुए डोनेशन देना उन्हें सस्ता लगता है तो सुकाराण से वो डोनेशन देते हैं कोई भी कुछी से डोनेशन यहां पर नहीं देता है किसे न किसी अपनी परिस्तितियों के आधार पर यहां पर या नहीं रुखेगा या फिर और क्या क्या चैंजिस यहां पर होने चाहिए गाइस कमेंट बॉक्स आप सभी के लिए खुला है सभी अपने अपने विचारों को कमेंट में जरूर बताएं चले गाइस जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में नई अपडेट के साथ